लेगी जरूर जरूर मिलेगी कल्वा जी यो टिमाटर उठा और जग्गू की खोबड़ी पर दरदें कि क्यों नीक ख़ड़ा रहा है मुरत मंगे लोल ना जीए और ना तो टैम ते पहले ही ते राम नाम सथ हो जगा गणे दिनों अगर निसान न लगाए आज इस टिमाटर पर निसान लगा के देखती हूँ देख जग्यों तन्न मेरा एक पेड काटा ना तो मैं भी गोली एक ही चलाऊंगी अगर गोली टारगेट पर ठीक बैठ गी तो नू समझ तू बच गया अगर निसान न चूग गया तो नू समझ तू गया अज़ा जुलम मत करो चत्रो जाची मेरा जोटो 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 बच्चे है रहे रोवे मतना बावली पूच मेरे हाथ पैर फूल जांगे गोली टी माटर में लगने के बजाए तरी खोपड़ी में लग जागे एक दो तीन यह अत्ताचारी महिला तू क्यों एक पेड़ के चक्कर में इस विचारी की जान लेने पे तुली है मैं तेरे से निवेदन कर रहा हूँ इस गरीब की जान बकस दे मास्टर जी तू मरने के बाद भी मेरा पिच्छा क्यों नहीं छोड़ रहा आज फेरागे मेरे काम में टांगड़ाने तुझे एम लोग में कुछ काम ना है के रहा भागवान तू भूलगी के आज हमारा एकलोत्ता बेट्टा वीर मुंबई से वापिस आ रहा है और तू आज के दिन भी हत्या करने का परियास कर रही है रहा अपने एकलोत्ते बेट्टे की खातर तो इस भी चैरे की जान बकस दे जान देश गरीब को मास्टर जी यू बात तो मैं भूली गई थी अच्छा हो या तुमने याद दिवादी चलो अपने बेट्टे की आने की खुशी मैं इसकी जान बकस देती हूं जा बेट्टा तेरी किसमत अच्छी थी जो तू बच गया जा भाग जा सो की स्पीट में कलवा आज मेरा बेट्टा आरा मोंबईस है 15 साल बात इसकी तैयारी करो सुवागत की और जाओ मेरा बेट्टे को नहीं गाटी में लेका आओ जी हुकम आज मेरा बेट्टा 15 साल बात आरा आज अपने बेट्टे से मिलूंगी मन बड़ा खुस हो रहा ओर सुना आवे नत्थू तू एक बात तो बता के हाल है तेरी गरल फ्रेंड के नू बतावे उसने गामे गदर मचा रख्या किसका फोन आगया वाए हलो हलो सेर मैं मालतार बेंक से बोल रहा हूँ अगर आप हमारे बेंक से क्रेजिट कार लेगे तो आप बहुत फाइदे में रहेंगे आप हमारे क्रेजिट कार से डेड़ परसेंट ब्याज पर 30,000 की शोपिंग कर सकते हैं अर्या जकोई मैं दो हजार करोड की प्रोप्ति का एकलोत्ता वारिज तेरे इस क्रेजिट कार के करूँगा एक काम कर इसकी बत्ति बनाग अपने चूतुटूड में देले घरभॉन बखवाद कर रहा पतनी यार इन होमलोन वालुकू इंसुरेंस वालुकू और ये चेक अप सा करे है हेल्प लाइन वालुकू मारे नंबर कोण दे दे पर इसान करका दर दे भाई इन पर कंपनी वालों पर नंबर है सब के इन मेरे सुसरों के फोन कंपनी वालों ता सेटिंग है जिवी ते आपके नंबर निके दोरह मिलें यू सही कह रहा तू फिर आगया भाई हलो कोण बोल रहा भाई किस्ता बात करनी इतना गुस्ता क्यों हो रहे हैं सर्म आपको बता रहें ये क्रेडिट कार्ड आपके लिए बहुत फायदेवाद होगा एक बात सुन इस क्रेडिट कार्ड को तो दर ले अपने दोरे मजे तू अगर दे नहीं चावे तो एक सला दे दे हैं जी सर जिरूर पोछे मजे तेरी थूथ पीटनी नू बता दे ओ भिस्वाओं को तेरे घरुआ हूं सर आप तो नाराज हो रहे हैं सर आप हमारे लगे कस्टूमर है हूं दर साड़े का मूह त अरा भाई बीडी तो मत ज़ा प्यादे तचार पर मेरे धुरबीडी है नी इबनू बता का थे प्याओं भाई टिल्लू बीडी प्या बीडी के लगरी तलब और बीडी भी घर काम नीचले बाई एक बीडी प्यादे जुगार तो भाई तेरा करना पड़ागा अरो सत्मीर के रुकिये हा रुग्या बताओ काम है कुछ मेरे से अरे काम तो कही ना तू पटवारी है अक मेरी फरतकाड़ गदेगा अरे एक बीडी प्यादे क्यों मैं बीडी प्यूं जोते मैं बीडी प्यादूं अरे ओ छोटे रिचाज आज कल के बालक तो सिगरेट मे सुलपा पियें भर भर के तेर बेंग बीडी भी नी प्याए जाती मारे गाम की नौक कटवादे अरे क्यों मारे गाम का नाम गंता कर रहा तू बेट्ये बीडी शिक्रट तमाखू भांग दतूरा दारू ये तो देवानी की खुराख है आज ता शुरू कर दे और सुन मार गैंग में मिल जा अरे जाओ परे को मर जाओ जाके खुद तो बिगड़ी रहे और मुझे भी बिगाड रहे और आओ पट्वीज ने इस गाम के हम ग्यांगिस्टर बनने वाले हैं और मारता ड्रन ना सीख अच्छा ऐसी बात है अरो डेरी भी लेंद गे नत्थू सही कह रहा तेरा किड़नेप करके तजा कवाली को तीसरे बें किलो में बेख दूआ अच्छा रुक जाओ एक मिनट अभी आया मैं अरो न तू इसने ठालिया त्यार यह बोले यहांत तावली सी फ्रार आजो मेरे सुसुरो मैं अब नम्मत में बदमाश पतानी कहां कहां से आजावें अरे वीर सिंग तुई है के आप उनी वीर सिंग अपिडू इदर काय जाला रहे तेरी अटी पसली थोड़ेंगे हम चल नित्ते ओतर बीडू ओपन 15 साल बाद मुंबई से गवजारे लाए इसलिए अपन को इदर कोई चलपडाई नहीं मंगता है तुम लोग जाओ नहीं तो अपन तुमको बहुत मारे गारे अरे ओ बंबई के मुश्टंडे हमें गुंडे तिरे जैसे इरोकू बहुत थपेड रखा हमने अरे ओ बावली पुच्छो मैं भी यूपी का बबबर्श येरू तम बुझे बंबई का बावली पूच मान रेके साड़ो तिन्नो को यहीं ठोक दुआं अरे तू के ठोका का का मैं हमीं ठोक देंगा तुझे अरे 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 साड़ो तम्हें पता में के बावालू चत्रों गैंगिश्टर की ओलादू में ठारे जैसे गीद्ड़ों के मस्कीना मेरा शिकार करना है भाई कोई इस असी को इंगलिश वर्ड में इन तीन हन्नो में लिख सके 500 रुपे का सवाल है 500 के डबल ले जाओ पूरे दिन देही तो डुआओगे 500 रुपे जब कमा के लाओगे लेवाई किसी में दम महारे में है दम हमें लिखेंगे ला 500 रुपे दे ले 500 रुपे पकड़ देख ले नकली है असली लेवाई लिख दे आसी 500 के डबल दे अजी सही है यू गलत है कभी स्कूल भी गया के ये बुड्डो के सवाल ना है अरा जवान ना या कोई सा अरा हम एंगे हम करांगे ला ला तो 500 रुपे दे ला 500 पकड़ डबल ले लूँगा अना ले लिख दिया डबडबल दे कहां लिख दिया गलत है यू ए शी सी आसी ना हो ग्या एंगे शी मेंट लिख रहा है ओर के हगे लिख जा तूगर अब है या कोई सा है पड़ा लिखा कोई हाँ मैं हूँ आजा तो ला पानसो जे लिख लेवा लेख दिया है तीन असी लिखी दिया हूँ इंग्लीज में तो लेख दिया है अब आज इंग्योंग्राद में अजय हुराब में आजगी तो खूंकरण मुझे गरिव चुश इंग्ला जीनी इसन्या घ्रेव चन और इस असी को तीन वर्ड में इन तीन खंडों में लिखना पानसो रुपे का सवाल है पानसो के डबल तुम पर आत्ता हो तुम लिख के दिखा दो लाहम करके दिखाऊंगे कोन सी घंडी बड़ी बात है लेवर बनगा सी यू एस सी के हो गया असी हाँ बए किस किस के पैसे तारे तर्न है तो यू सवाल तो होगा सही तो यू हार गया तो पंद्रह सो के डबल कितने होगी लाबे तीन हजार दे लोजी लेवे लेवे तो भी मेरे यार करीब आदमो केसे के सवाल मेर जा रहा चलो अपने घर चलो सब अश्चलो अश्चलो फिर्टव केसे पानो इया थे लोग मेरे खिलाध तो यू हम आद हुआ खार पंद्रह चलो और चलो सभशना मेरे ढुत पानो िया जाद हुआ आदमों जाद हम वे लुद भी वे झालो कर दो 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 कर दो, कर दो, कर दो, कर दो! बैट बेटा! मेरा बेटा मेरा सेर फंदरा साल बाद आया वोंबई से, कलवा जी! इसकी आने की खुशी में सारे गाम में मिठाई बटवाई जा! मालकी नाप चिंता ना करो, गाउं के एकक आदमी को और एकक बच्चे को अपने हत्तों सा मिठाई खिलम्वा! ठीक है बेटा तुझा रस्ते में कोई दिक्कत परेशान नितना होई कुछ दो तिन लफंगों ने परेशान करने की कोशिस करी थी पर मन ने उनकी कोशिस नाकाम कर दी वीर भाई वे अपने ही आदमी थे हैं अपने आदमी थे तो फे उन्होंने मेरे पर हमला क्यों करा अरे बेटा वे मैंने बेज जेते हैं तेरी परिक्षा लेने की नियो तेरी तागत की परिक्षा लेने की नियो तो फिर बोल मा, तेरा बीडू परीक्षा में पास हुआ के नहीं? हाँ बेटा, मुझे पक्का विश्वास हो गिया, तू मेरे गुंडागर्दी के समराठ को पक्का समाल लेगा मालकिन, आमारे वीर भाईया बंबई से सेर का कलेज्जा लेके आए है और मुझे तो इनके अंदर कोई डर भै की चीजी नहीं दिखाई देरी मालकिन, जोन से बदमास आपने इने पीटने के लिए भेज्जे थे न उनकी तो इनोंने दोई मिनेट में धई तोड़का फैंक दी चंद्रो चाची, जिंदा बाद अबे उदंड मनुस, तु यमलोक का नियम तोड़कर फिर धरतिपा भागाया चल, वापस यमलोक चल देख बाई, सुन ले यमदूत महराज जब तक मेरी आत्मा मेरे बेट्टे के भविश को लेके बिलकुल संतुष्ट नहीं हो जागी न मैं यमलोक से धरतिपा अत्ता रहूँ पिता जी आप मेरी चिंता मत करो, मैं अब जवानों चुकाओ, मैं अपना ख्याल खुद रखलूँगा तुम अराम से यमलोक में रहो, बार बार धरतिपा के क्यो परेशान हो रहो तुम ठीक के रहे हो पुत्र, तुमारे ये मुर्ख पिता, यमलोक की नियम तोड़कर बार बार प्रतिपी लोक पर आता है उदर यमराज जी मेर पर बढ़कते हैं, मुझे तो इस बात का खत्रा है, किशी दिन यमराज जी को ज़्यादा गुस्सा आ गया, तो अपने दोन्नों सिंग मेरे जहन्द में देद्दंग है अरे बेटा, तरह इस मास्टर बापून है, इसने जीतो जीतो नाख मेंदम कर रखा था, अब भूत बन के मेरा पिछा पकड़ रखा इसने रह मैं भूत नहूं स्रीमती चत्रो देवी, मैं आत्मा हूं आत्मा मका इस आत्मा का खात्मा करवाने के चक्कर में है के? अरे यम्दूत बहिया, तेर पही मास्टर की आत्मा पकड़ का न रखी जारी, यू बेर-बेर जोटते की तरह यहां खुल का भगी आवे, इसा कसके पकड़ ले? हे नारी, ये आत्मा बड़ी अत्याचारी, ये हम सब यम्दूतों को गनित के सवाल में उलजाकर नजर बचते ही धर्ती पर भागाता है अरे जुगाड, मेरी समझ में नून नहीं आरा, अर या मारी मालकिन इस तरह किस से बतड़ावे? भाई, मैं तो यू मामला जित्त देखता रहा, इसा मास्टर जी मरें भाई, मैं जै तो ऐसा लगे, और मास्टर जी का भूत, इन दोन्नों मा बिट्टा के साथ बतड़ाता दिख्ये बिट्टे वीर, मैं तुझे यू समझाना आया हूँ, कि अपनी मा की ढाल बदमास मत बनिये, मेरी तरह शरीफ सजन बनिये, और लोगों का भला करिये ठीक है पिताजी, मैं आपकी इच्छयू जरूर पूरी करके दिखाऊँगा, मैं आपकी तरह सजन बेक्ती बन के दिखाऊँगा खबड़दार, जो तुझे इस मास्टर की तरह डर पोग बना, तुझे मेरी तरह नीडर गैंगिस्टर बनना ठीक है मम्मी, मैं तुमाई तरह दबंग गैंगिस्टर बन के दिखाऊँगा, और अपने खांदान का नाम रोशन करूँगा साबास मेरे बेटे नहीं वीर, तुझे अपनी मातिस्वरी की बात तमनी आना है, तुझे दूस्ट नहीं, सब्भे व्यक्ती बनना है नहीं तुझे सब्भे वक्ती बनना, सब्भे बनना, सब्भे बनना तुप होजासे वगराब है रह तुम्हें क्या होगे अम्नूद महराज तुम पहीक्तो हो स्रीमान, तुम क्यों कटे मुर्गे की तरह कप पारे हो मेरे दिमाग को हार डेठा का गया है इस दुष्ट इस्त्री की थाड़ सुनकर मेरे लिए तुरंत एक बाल्टी निम्बू पानी मंगवाओ और मेरे प्राण बचाओ तुमारे घर आये इस यमदूत महराज का स्वास्त तुमारी भीशन गरजना सुनकर खराब हो गया है अतहे आपसे नमर निवेदन है कि इसके लिए एक बाल्टी निम्बू पानी मंगा के इसे पिलाओ और इसके प्राण बचाओ और निम्बू पानी में मिठ्था थोड़ा सा कम होना चीए मुझे सुगर है आम अन्न तो यह थार यह निम्बू पानी की दुकान लगा रखी है जो तुमा भर के बाल्टी निम्बू पानी प्या दूगी चले जाओ तुम यह से भूत परे तो और नहीं तो भूस के कोट् कि मैं तो पहले ही सुगर का पेशेंट हूं और धुनी सूंके मैं दम्मे का पेशेंट नहीं होना चाहता पिता जी इसे विचारगी अम्दूत को ले जाओ कर इसका ही राम नम सत्त्य हो जाओ वीर तेरा यू बाप्पू बेर बेर आके मेरा बीपी हाई कर जा अरे मार दिया अरे मार दिया अरे तोड़ दिया उत्रो लाला जी हम पोजगे अपनी मंजिल पे पोजगे बड़ी जल्दी पोजगे पिसाब लगा के मतों सोशे रहा एक अत गंटे पास पोज़ते मेरा भी जीरा जी सा हो जात्ता पिसाब लगा के मैं क्या तमें क्राय की स्कूटी लेगे गुमाने वाली लग रही? जो तमें एक दो गंटे तक गुमाती रहूं ओ लाला जी थोड़ा होश में रहे है यू डोली रिष्ट कराने का काम कर रहे है लोगों को स्कूटी पे घुमाने का नहीं आगी बाद समझ तुम्हारी लड़गी के लिए जो लड़का दिखाने लाई हूँ यह उसी का घर है अगर तमें रिष्टा पसंद आ जाए तो मेरे कमिशन के 20,000 रुपे मुझे अभी दे दियो और वो तो मैं दे दूँआ पर यू तो बता यह लड़का देखने दिखाने लाग भी है मुझे पसंद भी आजएगा हिसाब लगा के कैसी बात कर दी लाला जी लड़का लाखों में एक है एकदम हैंसम गब्रु जवान और मेरी गैरंटी है तो मैं देखते ही पसंद आ जाओगा अच्छा तो ऐसी बात है तो चल भी तरको दिखा इस गब्रु जवान को भी हिसाब लगा के आजा आज को आज को आजर आज बात है तो चल भी तो हिसमा इसमा कि के बात है है ऐसे घटे आज से तो जिनकी वह जा कहीं बढ़ा है हिसाब लगाए अब चले चल्ट इतना मज़ा दारू पेना ना इतना मज़ा चिकन खाने में जितना मज़ा काण को जाने में अहाया अहाय अरो तेरी जाद मज़ता सब्लिकाला और पार नक्रेक्षान छुना आफ्स emissionि जरा तमीज से बात करो ओमपाल जी ये लाला मिर्ची लाल है ये आपके लड़के के लिए अपनी लड़की का रिष्टा लाए है साड़े आज तुझे बता दूँगा साड़े छिचोरे बत्तमीज उमपाल तू घराय मेहमान की इज़त नहीं करता तू फिटने लायक है फिटने लायक है ये लायक है यू आजमी के सांग साग के राय साव लगा गया है? मुझे तो ये बिलकुल बावले ऐसा लगा ये इसाव लगा गया ना लाला जी ना ये बावले ना है ये तो बहुत बुद्धिमान इंसान है इनी के लड़के को तो मैं तुम्हें दिखाने यहां लाई हूँ ओमपाल जी बड़ी मुश्किल से थारे लड़के के रिष्टे के लिए एक पार्टी लाई हूँ अगर इन्होंने थारे लड़का पसंद कर लिया ना तो मेरे कमिशन के 20,000 रुपे मुझे आज ही दे दियो ले लियो रिष्टा तो पक्का हो जान दे लाला जी तमें इनसे जो भी पूश्टाच करनी हो वो अभी कर लियो बाद में मुझे दोस्ट ना दियो कि भी चोलिया ने बात ना करन दी अरे वो तो खिलाडी है खिलाडी देखो जी किरकिट बोली बोल फुटबोल बैडमिनटन ये सारे खेल जो वो देखना भी पसंद नहीं करता तो फिर कूण सा खेल खेल ले भाई वो, हिसाब लगा के? जी वो खेल ले चुपम छुपाई एं? यू कूण सा खेल है? अरे लाला जी चुपम छुपाई अब रास्टे खेल बन गया चुपम चिपाई खेलने वाले खिलाडियों को कई कई करोडों की टोफी दी जाती है और इनका बेटा तो वैसे भी किसी हीरो से कमना है अच्छा तो कहा है वो हीरो एक बार हम भी तो देखे उसको और जब भी तो आगे की बात करूँ मैं हिसाब लगा के अब ही बुला रहा हूं उसको आपने इनका बेटा देख तो रख खाई होगा है अरे लाला जी मेरे सपूत को देखोगे तो आपका भी दिल कावच जागा मेरा मतलब खुस हो जागा ओ मेरे जिगर के छले, ओ मेरे सुन्दरलाल, तेरे लिए रिष्टा है, जल्दी से भाग के तावडिया लाला जी, आप अपनी लड़की के देज में क्या कारंगा दोगे बई पचास रुपे की जाड़ू से लगा के और पचास दांक की कार तक सब धुआ हिसाब लगा के नमस्ते ससूरी जी यह जी मेरे सुपुतर सुन्दरलाल यू सुन्दरलाल है? इससे सुन्दर तो जोटे का पिछोंडा हो, पडोली जी सुन मेरी बात यह टेट्डे मेड्डे लंगडे लुल्ले से मैं अपने लड़की का रिस्ता ना करना को हाँ हिसाब लगा के ओमपाल जी, तम इस नटबोल्ट वाले ढिल्ले आदमे को गबरुजवान बताओते इसके तो सारे नटबोल्ट भी डिल्ले पड़े, कौन बनावगा इसे अपना दूला मुझे तो तु भी बड़िया लगरी, तु बना ले मुझे अपना दूला मेरे से चार पुट दूर खड़ा हो जा, तेरे जैसे आइटम से तो कोई पेंट की भी आ ना करे अरे लाला जी, मेरा छोरा बड़ा हुनार है, इसे रिजेक्ट मत करो, इसे सवारूपा देखे, रोक का कर जाओ इस कार्टून का, इसे तो कबाड़ भी ना लेने का, अपने लोंडे को धर के चाटला है, हम चले अपने घर, पिसाब लगा के, जड़ दो लिए, यहाँ भसवारी हम है, तुम्रलू लो में वीर, तुझे अपनी मा की तरह गुंडबत मास नहीं बढ़ना है, तुझे अच्छा इंसान बढ़ना है, और तुझे अच्छा इंसान बढ़ना है, और पडलिकर दोक्टर इंजनियर बढ़ना है, और अपने बाप का नाम रोषन करना है, बीर बेटा, तुझे अपने बाप की तरह डरफोग नहीं बनना, तुझे अपनी मा की तरह जबबनना, दुनिया में तुझे अपना नाम रोशन करना और मेरे आने वाड़े समराज को तुझे समालना और तुझे सारे छेतर में अपना गुंड़ा गर्दी का राज करना यार ये मुंबई से आके अपन इस लफड़े में फसगे लाए दिमाग का भेजा फ्राई हो रेला भीडू अब उनका बाप बोलता है तुम सज्जन वेक्ती बनो अब उनकी मम्मी बोलती है तुम गेंगिस्टर बनो अब समझ में ये नहीं आ रेला बाप कि बात किसकी मानू और किसकी ना मानू है दुष्ट नारी तु तो फूलन देवी से भी जादे खतरनाक है तन्य तो मेरी जिन्दगी बरबाद कर दी थी और मैं अपने बेट्टे की जिन्दगी बरबाद नहीं हुन दूआ आज मैं तेरा जहर का इंजक्शन लगा के तेरा जीवनी समाप्त कर दूआ दुष्ट सेवा कराम तन्य कर दिया मेरा जीना हराम अगर तू ऐसे ही यमलोक से भाग क्या बार-बार धरती पर आएगा तू तो मेरी नोकरी खाजाओगा साले अरे बाई अमदूत जी मनने तुझे कई बेर समझा ली पर तेरी समझ मैं क्यों नहीं आत्ती जब तक मैं अपने बेट्टे वीर का भविस सुरक्षित नहीं देख लिएँ मैं उसे सद्जनता का पाट पढ़ाने के लिए बार-बार धरती पातता रहुँआ अरे यार तू आदमी है पेटी कोट तेरी समझ मैं क्यों नहीं आत्ती यम्राज जी मेरी खाल में भुस भरवा देंगे और अपने कटडे से एक सिंग मेरे पिशवाडे में दुआ देंगे चाहे कुछ हो जा मैं इस चत्रो देवी की जीवन लिल्ला समाप्त करे भी न बिल्कुल नहीं जावाँ यू मेरा अंतिम निर्ने है शिरीमान सिवक राम जी मुझे एक तरकीप सुझी सिलुगाई को सुद्धी करने की के सुझी भाई जल्दी बता सेवक राम जी तुम अपने लड़के से साधी करने कहो जब घर में बहु आ जावेगी तो सास्टू अपना आपी सुदर जावेगी यू तरीका सही रहेगा भाई सास्टू की नाक में नकेल बहु ही गेर सक है कोण है कोण है कोण है कोण है कोण है कोण है मेरे कमर में आजाओ चल्चे वक राम भागले इन लुगाई नहीं तो मारे भी पिंचर करते गई अब के दिख्या है अवाज नहीं आ रही है मेरे कमर में बढ़े हो आजाओ मैने थारे पिछवाड़ा में आगोली लिकाडी आँ भाई नत्थू आज मारे बच्पन का लगोट यार मारा भाई वीर बंबई ताया उसका दूम दड़ाक के ता स्वागत करेंगे भाई पुर्णा साल बादार आवो दिल खोल का करेंगे स्वागत चल्ट अरे यू जोड़ तो इतना बड़ा था छोटा सा कैसे रह गया गेर लिया लोगोंने क्या हुआ बीडू तुम दोनों अप उनको ऐसे पुलिस के माफिक काहे घूर रह लेओ हाँ वै किस फिराल में आया तु और इस गाम का तु लगभी नी रहा यहाँ यहाँ ता छोरी चारी लेगा बाद जगखे अरे ओ हिरो सची सची बता दे तु किस फिराक में गूम रहा है हाँ नहीं तो तेदे हिरो का जीरो बना दुआ पता तदे मैं इस पूरे लखे का तौप का बदमास हूँ उतो मुझे थारी दोनों की सिकल से लग रहा पर तम दोनों नूतो बताओ थारा नाम के है मैं नत्थू और मैं टिल्लू आरय मत्थू टिल्लू तंप निमुझे पैजाना लां और गड़ो मैं थारे बच्पन का यार वीरू बीर है अरय मेरे यार दिन में दारू पियो राट को आराब गरो मुंपई से आया तेरा यार, यार को सालाम करो, दिन में दारू पियो, रात को अराम करो ए बई, मुझे गाम में आये हुए इन दिन हो लिए, और तमें मेरे से मिलने का ख्याल आ जाया, यह अच्छी बात नहीं था रही अर ऐसी बात ना भाई, हम तो परसु भी आवा थे तेरते मिलन, और परसु हम बोच भी जिते काँ भी जिते तम भाई, खेत में गांडे छोल रहे थे भाई, खेत में गांडे ना छोल रहे थे, हम तो दावाद रोल रहे थे बाई वीर मारे घर के तो अमेरो पी केत्ते नी नुई हम फ्री फंट की दावद पाड़ के आंडे जो भी कही माल मिल जा उसे पतोड गे रहें और बाई परसु हमने एक तेरामी की दावद पाड़ गे रही चक मार असकुले खाका मारी डकार और फेर होगे वात फरार हम तो बाई अब मैं पर्मानेंटी गाम मागया हूं अब तम दोन्नों मेरी गयली रही हो अब मैं चलू तम टैम सा लिकाड़ का वेल्ली पाज़े यो अब मैं चल रहा हूं ठीक है भाई आजेंगे वेल्ली पे ठीक है बगंजे और तो जेक जब दावत पड़वा कर जाओं अरे पिताजी तम नमस्ते नमस्ते बेटा रहा बेटा वीर तु कहां चलय गया था मैं तो तेरी गणी देर से बाट देख रहा है का अच्छा उबाद तो ठीक है पर ये माड़ा किजना कर रही हिं ये मेरे बचपन के जिगरी यारोंने मेरे गाममें आने पर स्वगत करा म सुसील सी लड़की देख के साधी कर ले जब साधी का समय होगा पिता जी साधी भी कर लूँगा अभी साधी कितनी जल्दी के है बेटे तेरी माघ घंदानी गुंडी है और उत्व जभी गुंड़ा बनाना चारी। इसलिए मैंनी चाहता के तू गुंड़ा बने और तू जल्दी से जल्दी कोई लड़की देखके उससे साधी कर ले ठीक है पिता जी अगर ऐसी बात है तो मैं जल्दी से जल्दी कोई कंचा पीज ढूंड़कों से साधी कर लूँगा रह यूई तो मैं चाराओं बेट्टा घर में कोई बहुआ जागी उतुजे भी सिमाल लेगी और तेरी मा को भी सिमाल लेगी और मेरी आत्मा को सांती मिल जागी आवे सेवगराम अब तो निमठ गया तेरा काम अब तो तन्य अपने बेट्टे को साधी की सलावी देदी और इसने मान भी ली अब तो चल यमलोग अजी अमदूद जी अभी मेरा काम पूरा ने हुया जब तक मैं अपने बेट्टे वीर के अपनी आखो तो फेरे फेरते ने देख लिए ओना जब तक मैं यमलोग नी जम्मा अरे यार तुम इंसान इतने बेमान क्यों होते हो तन्य मेरी चकर घिनी बना रखी है आथ तो मैं तुझे यमलोग ले की जम्मा चल मेरे साथ परतिरी तुम्मा अड़े वीर दिखाईना देरा तड़की तड़क कहां चला गया मालकिन वीर भाईया गाउं में टहलने के लिए गया है आजागे थोड़ी देर में तो मेरा बबर सेर गाम में टहलने को लिखड़ा गाउं की सुध हवा खाक है मेरा बेटा ओर मजबूत हो जगा मम्मी नमस्ते मम्मी नास्ते में पुन के वास्ते खाने को क्या मिलेगा तूद की गयल देशी गी के परामटे मिलेगे मेरे बेटे को अब उनको इतना बारी नास्ता करने की आदत लेचे मम्मी, अब उन तो बाव भाजी मांगता है, वो इच पसंदप उनको वीर बेखते तू बंबई में ना है, यहां गाओं में है, देश सिखाने की आदट डल ले, इरा माडे, इसा रामू को भी देख ले, कहां मर गया ही, नास्ता लेकर नाया अब तक, यह आ गया माजी चाची जी, नमस्ते, नमस्ते, एक अद्धा काम था फूर्ती सा कर लेकरो, ले बेटा करना आस्ता कलवा, उस डांक्टर का कसी कार करेंगा तू, वो हराम खाना करीबों का खूंड चूच चूच का मालदार हो रहा, मालकिन, मैं कई दिनों ते उसका प्रण करने का प्लान बना रहा हूँ, मुझे खबर मिली है, मारे खेत के धोरे, सुरेंदर वाली जमीन खरीदने वाड़ा है अस्पताल बनेने की सोच रहा, जैसे ही हूँ जमीन खरीदना आवगा, मैं तुरेंद उसका प्रण कर लूँआ 25 लाख रुपे की फिरोती लेनिया उस से, और हमारा काम भी हो जागा, और किसी को कानो कान पता भी न चला है ठीक है मालकिन, ऐसा ही हो वेगा और काम इस ढंग से होना है, कलवा, डाक्टर के उपरण में वीर को भी लेकर जाहिए, यूँ हर काम में परफेक्ट होना चाहिए, जब इतो टोप का गैंगिस्टर बनेगा यू मम्मी मैं तब पैदाई से ही गैंगिस्टर हूँ, माम्मा ने मुझे सारे दाव पे सिखा दिया बदमासी के, यूँ ओपरण मैं अपने स्टैल से करूँगा सब बास मेरे सेर, मुझे तेर पर पूरा बरोस्सा कलवा, डाक्टर का अफरन, वीर के हिसाब से करना मम्मी, मुझे तुमसे एक जरूरी बात कहनी है, बोल बेटा क्ये कह वे, मैं साधी करना चाहूँ, अरे मेरा बेटा साधी करना चाहरा, यू तो बहुत खुशी की बात है, अरे तमने सबने सुना, मेरा बेटा साधी करना चाहरा, मेरे गर मैं बहु आवेगी, मैं ताती में आज मैं बोट कूसूं। बेट्टा साधीत तू करले चार पर बौव तू मेरी पसंद किलावेगा। अरे मेरे जैसी हिम्बत वाली दबंग लड़को होनी चाहिए। अरे जबीतव तेरे जासा सेर पैदा करेगी। ठीक है मंमी तो आप अपनी पसंद की लिड़ की ढूंड लो हाँ बाई अपने जयासी दबंग बाउले काऊंगी मैं इस अभेली में माडे जी वीर की लिओ बाउ डूंडने की जिम्मदारी तेरी है आज से लग जाँ ढूंडने ठीक है मा लेकिन मैं आपकी पसंद की बाउ दूंड दूंगा लेकिन नेक के पूरे ग्यारा हजार रुपे चाहिए अच्छिया नेक के ग्यारा हजार रुपे चाहिए तुझा नेक तुझा मैं एडवांस भी देद दूंगी पूरा खुआ हराम खाणे जाद लालची हो रहा पहले बहुत दूंड कला जबी तो देओंगी तुझा नेक हाँ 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 यह यह डोली का मकान दोली मारज बीरो राटरस तो यह यह बाल ओए कोण है तू यहां के कर रहा रिष्टन आते तुई करवाव है हाँ मैं करवाऊं बता के बात है मुझा तेर सर रिष्टे की बात करने हा तो यहां के उखड़ा चल बितर चल बैठ खे बात करेगे चल बैट जा तिरपे काय को खड़ा है थीक है अच्छा और बता किसका रिष्टा कराना किसका करवाना अपना करवाना तू पहले जा के अपनी सकल को कास्टिक सोटके से धो और फेर भी तुझा आई ने में अपनी सकल सडी भी दिखे न तो समझ जईयो कि तेरा बिया साथ जन्म तक भी ना हो सकता क्यों ऐसी के कमी मेरी सिकल में क्यों नहीं हो सकती मेरी साथी तेरी सकल पर तो बज़रे सवाब बार है फूली ऐसे तू दिख रहा है समय किया तेरे तक कौन लड़की साथी करेगी मज़ा आसे मैं रही हड़के मले रही मेडम मेरी सकल पर मज़ जईयो बहुत पासा मेरे पास बहुत उन्ची चीजी हूँ मैं कदी अलके मले रही हो अरे अरे भाई साब मैं थो वस बस इसे मजाग कर रही थी मरे यहां जो भी पहली ग्राक आता है न पहले मैं मजाग ही करती हूँ अर फिर बाद में उसका रिष्टा करा दूँ पर हां रिष्टा कराने की फीस लूँगी मैं कितनी फीच लेवा कि बता तुझा मूँ मांगी फीच देऊंगा ज्यादा न लूँगी बस 51,000 रुपे देऊं बस 50,000 मैं तुझे एक लाग 50,000 रुपे देऊंगी सपना चोधरी जैसी लड़की से मेरी साधी करवा देऊं हाँ बिलकुल करा दूँगी पर पहले तब मुझे अपने बारे में थोड़ी सी जानकारी दो जैसे तुम्हारी कितनी प्रोपर्टी है और तुम्हारा काम क्या है और नाम क्या है नाम मेरा बूतनीका बूतनीका? यू कैसा नाम है? अच्छा, अब तब मुझे यू और बता दो की तुम्हारी प्रोपर्टी कितनी है? प्रोपेट्टी ना हुजा कितनी है, मज़े खुज नहीं पता कितनी प्रोपेट्टी है, बस नू मानला, वो परोज का बस अड़ा है ने, वो सारा मेरा है हैं, तुम इतने बड़े बस अड़े के माली को, और तुमारा बिजनिस क्या है भाई साब? हैं, यू किस टाइप का बिजनिस है? जैसे मेरे बिजनिस में कमाई है, ऐसे यह खत्रा, मैं हूँ जेब कत्रा, ये पैसे भी पुलिस वाड़े की जेब काट का लिया हूँ तुम जेब कत्रा है, तेरा रिष्टा कराणे में तो खत्रा ही खत्रा है, तुलिकर मेरे घरते, वरना देखी यू चम्चमाती जुत्ती, सिर्पै इतने मारूंगी गंजा कर दूँगी मेडम गुश्यम क्या री, इस देता रहा आऊं, तुलिस्ता करवा मेरा जेब कत्रों के न कराती मेरी इसते पुली गड़ रहा मेरे घरता है या मैं फोन करके पुलिस पुला हूँ और तरी और अमर गया रहे बागले बेटा जैन बचाए गए झांटी झा मेरी इसा, बहा रहा को यहार द שלי गार दम हाक, वहाँ आर मेरी वहार बपुलाए यह जमीन ते बहुत बढ़िया जी गए है इस जमीन को लेके मैं एक बहुत बड़ा सा होस्पिटेल बनाऊगा और एक पारकिंग बनाऊगा लोगों को महगी महगी दबाई देके महगे महगी ऑपरेशन करके बहुत मोटे रुप्य कमाऊँआ इस जमीन को लेना मेरा बहुत फायदे कस होता है इतनी सस्ती जमीन तो कहीं मिली नहीं सकती एक काम करता हूं इसका बयाना मैं आज ही दे देता हूं रहो डाक्टर इस जमीन को बाद में देखिये पहले महारी गैल चल हम तेरा किडनेप करना आए है चल बैट बाईक पे तम तम कौना भाई मेरे जैसे गरीब डाक्टर को किटनेप करकता मैं क्या मिलेगा बहुत बढ़िया तेरे जैसे गरीब इस दुनिया में सारे हो जा तो इस दुनिया की दिक्कती खतम हो जा तुम्हारी साली लगा है जो हम तेरी गैल मजाक करेंगे हम सच में ही तेरा किड़नेप करना आए हैं प्राओ कल वेश की अल बक्चो दी क्यों कर रहा हूं इसके हाथ बांद कर बाइक पर मीठा से अरे बाई यह मैं बांदने किसे उतना है मैं अपना भी बेटनूंगा बाइक पर अजया खल अथ तेरी बान गे मैं हाग साले बार्दे बोरी हाग साले हाग साले दरोगा साब दरोगा साब मुझे बचाला कुछ गुंटे मेरा किट्राइब करना चाहरे कौन साला बदमास है जो दरोगा वीर सिंग के छेत्र में दिन दहले अपरण करना चाहरा मार गोली शाले के तेरी बाहन के रहे तो तकड़ गेंगे इस्तादा जो पुलिस से बेंद दर्रे दरोगा साल दरोगा साल दरोगा अरा यू मारे वीर को असली दरोगा सिमजरा बना दिया साले का चूतिया अरा छोड़ते मुझे भी अपनी गैल मरवाओगा के अच्छा चल तो कसके पकड़े बैट ठीक है दरोगा सिमजरा अरा तो अरा यू रहा अरा अरा भाँ अरा यू यू अरे अरे दरोगा जी आप मुझे कहां ली आए ये तो चतरों के एंगेश्टर अगर है वो तो बहुत कतर नाग है चलो चलो जल्दी चलो यहां से डाक्टर सहाब अब तुम अपनी मर्जी से यहां से जानी सकते तुम्हें आज की ताजा ख़बर सुनाओं तुम्हारा अपरण उचुका है अपरण सपास बेटे सपास जो मेरा आदमी आज तक निकर पाई इस काम हूँ तुम्हारा अपरण भी होगे बेकूप का अरे इसे पता भी ना चली अरे डाक्टर साहब मैं तुमारे प्रेशानी समझ रहूँ जलो मैं तुमारी प्रेशानी दूर कर देता हूँ मैं असलिपलीश वाडा नाव मैं चत्रो चाची का बेट्टा वीरू wow प्रयों डाक्टर कुझे अपने करने का यू फिलमी तरीका भी भाईया ने सोच्चा था जो काम्याब भी ओगा हाँ आपने मेरे किसलिए कि ट्रैप दिया अखिराब मुझे चाति क्या हो मैं तो बहुत गरीब आद नहीं हूं इस बारे में तेर से तसली में बात करूंगी अब तू अराम कर गलवा इसे ले जा और तया खान्ने में बंद कर दे चल बाई डाक्टर तर निच्चे सबस बेटे आज तन्न मेरा दिल कुछ कर दिया अब तू जा कपड़े चैन्ज कर ले अराम कर ले ठीक है मम्मी चाच्चा राम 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 बई राम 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 आजा बैठ माड़े और सुना कैसे आना हुआ बस चाच्चा जी ठीक ठाक है मैं तो थारे दोरे बहुत जरूरी काम से आया और काम यू है जो थारे लड़की है ना पूनम उसका रिस्ता करवाने के नाम का आया बै माड़े तुझे से बात का तो पता के मेरी लड़की पहलवानी करे है और परदेश इसतर पर करे है और आज भी वो अपनी माँ को लेके लखनाओ गई हुई है कुस्ती लड़ने अजी यू तो मुझे पता है थारे लड़की निडर और दबंग लड़की है इसलिए तो मैं थारे पास आया क्योंकि जो लड़के की माँ है ना उसे भी निडर और दबंग बहुची है चलो यह तो बड़ए बात है बई रिष्टे की तो बात चलती रहेगी ये तो अब बता मैं तेरी क्या खात्रदारी करूँ क्या खावगा क्या पीवगा अरे चाच्चा खाना पीना तो जब कराएंगे जब यू रिष्टा पका हो जागा तुम हात बोल अरे हांका नाका तो नंबर भाई बाद मा आओगा पहले यूँ बता कि लड़के का नाम के है और उसका कैसा खांदान है लड़का बहुत बढ़ी है चाच्चा इस भी आगू करके थारी पुनम के भाग खुल जागे अर लड़का करोडों की संपत्ती का मालिक है अर दूसरी बात या भी है तम्हें देज भी ना देना पड़े अच्छा ऐसी बात है भई हाँ जी लड़के का नाम है वीर सिंग जो वो मेरी मालिकिन है ना चत्रो उसका लड़का है और पंदरा साल बाद बंबई से आया है और मेरी माननों तो तो महां कर दो रिष्टे की अर्या राम के बीज तु गुंडे खांदान में मेरी लड़कों को भी आना चारा रुख जा तुझे मैं अभी बतम्हा माडे एक मिनेट रुख तु मैं अभी आ रहा हूँ मजे नू लगये चाच्चा सी रिष्टेगू राज जी हो गये दिख्खे मेरा मुह मिठा करनेगू चाच्चा मिठाई लेने गया बाई इप तु मिठाई मिठाई खा ते लिए लेना गया वो दो दड़ी मिठाई और मुझे कुछ काम मैं बड़क काम दाम करूँ बैठाव ठीक है जी तम भी देखो बना काम मेरा तो बनीगा काम माडे खड़ा होई ये ले चाच्चा पेरी इंमत कैसे होगी इस टकात्रिन का रिस्ता मारा करवावे तू अरे मरी गा अरे मरी गारे अरे चाच्चा ऐसा के कर द्या मन नू तो बता के बुराई है इस रिस्ते में अरे मूरक उस माड कैतनीक है कोई सरीप आदमी अपनी बेट्टी को कैसे ब्यादेगा उसके लड़के क्या बता तो चाच्चा इस रिस्ते को मैं कहने सिल समझू अरे अकल के कोल्लू एक लाठी लग के तिरे अकल निया है अधी और मारू एको ना ना चाच्चा और मारी है जा रहा हूं आगी समझी मैं जा चला जा जा अरे पिता जी तम तम भी एक मिनेट में पर कट हो जाओ बेटे वीर मन ने तुझा अपरादिक गती वीदियों से दूर रहने के निर्देश दिये थे और तर ने फेर भी अपनी मा के बहकावे मा के उस विचा रेडाक्टर का परण कर लिया मुझे तेरा युकरम बिल्कुल पसंद नहीं आया मैं तेरे से बहुत नराज हूं आज तो पिता जी की आत्मा ने मुझ भुला लिया अब इन्हें कैसे मना हूं पिता जी मा का आदेश मानना भी तो जरूरी है मैं तो खुद नहीं बनना चाहता के लियो मुझे उस डाक्टर की किन्डैपिंग करनी पड़ गी मुझे माफ कर दो बेटे माफ तो मैं तुझे कर दूँआ पर तुम मेरे से एक बादा कर के आज के बाद तू अपराद छोड़तेगा और कोई सुन्दर सुसील लड़की देखके उससे साधी कर ले मनने थार दबंग गुंडी टैप की वह चाहिए ना बेटा ना तु भूल के भी किसी गुंडी टैप लड़की से साधी ना करिये ना तो तेरी आने वाड़ी नसले भी गुंडी पैदा होँगी इसलिए तू किसी समझदार सुसील लड़की से साधी कर ले ठीक है पिताजी मैं इस घ खांदानी गुंडी थी तो तमने मम्मी से के सोच के व्या करा था बेट्टे वो हादसा तो मेरे जीवन का सबसे भयानक हादसा था उन दिनों तेरी मा का कहीं व्याहनी हो पा रहा था क्योंकि तेरी मा तेरा मम्मा तेरा नाना तेरा पड़ नाना उनका सारा खांदान बदम इस्कूल की छुट्ची होने के बाद मैं मोटर साइकल पर चड़ के अपने गाउं की तरफ जा रहा था मेरी बास सुनो रहे हैं मैं हंगा लगा लगा के ठकली पर मेरी गैल कोई लड़का साधी कनने को तैयार नहीं है आज मैं भी कसम खा के लिखनी हूं घर से घर मैं जब बढ़ूँगी दूला ले के बढ़ूँगी अजी मा लकिन हम दोन्यों तुमारे लिए दूला डूंडते डूंडते बिल्कुल ठकली है अब मारी समझ में नूनी आ रहा अरे लिया दूला कहां से डूंड का लावे अजी दूले अगर दुकान पे बिखते तो पान साथ में भी खरीद रहता दूला तो बई मैं हर हाल में ले के जाऊंगी तम एक काम करो सडख पे जाओ अर जो भी आदमी थारा अग्य सबसे पहला आजवा है सालक उसे ठालाओ उसी के जया माला गेर दूंगी जाओ काडा पिला लंगडा लूला अंदा काडा किसी भी राड़का चलागा अरे तीस साल से उपर हो ली मेरी उमर मन पसंद दूला ढूंडोंगी तो मैं तो कुवारी बैठी रहूंगी सारी जिन्दगी जो मिले जैसा मिले ठाके लेका आओ जाओ जी माल कुरिण चल माड़े राओ नेथा रोप जाओ सिरीमान जी मैं मास्टर से वकराम हूँ सरकारी स्कुल में बच्चे पढ़ाता हूँ तो मैं मेरे से कुछ काम है अरे मास्टर जी तेरे से तो हमें बहुत जरूरी काम है तुम्हारी साथ चल बिना चूचा करे तेरा ब्याहा करवाँगे UK बक्वास कर रहे हो तम अः पख्वास न कर रहे है सत के रहे आज तेरा ब्याहा करवाँगे ब्याहा करवाना होताँ तो मैं 20 साल पहले करवा लें ता अब मेरे भ्याहा की उमर रहरी ही के क्यूं? तु बिना पहु के रहले गा के? अहां, बिना पहु के रहले हुआ क्यों मोदी जी ना रहरे, योगी जी ना रहरे, रामदेव जी ना रहरे बाएक तेंड इच्चे उतर जा, नहीं तरह यहीं राम रहीं बनाये दुमा, उता रिच्चे बैट, गोली न मार दिये, गोली न मार दिये स्टार्ट कर हिलना जाइए बिल्गुल भी, ओबिडी में तार दुमा गोली चला अग्यको, बैट, डंग्जी रोगे आग्यको घ्रनीचा, तार माडे से, जल्द परच चल निकाजी चल सरकारी स्कूल में मास्टर है जी उ है छोड़ा ता बिल्कल हीरो जैसा इसमें क्या कमी है मास्टर अरे मास्टर मस्ध माल students क्या बात हुई यह तो के शाड़ी आंवैरिश्टी हे एसा करना सरा सरा अनुचिथ है वाँ मास्टर जी मत बता मुझे क्या तो मेरे कलभागण जे मला गर दे अंनी तो जो गोली ऐसी जगह मारूंगे डाक्टर भी पत्ती करता सर्म आवेगा लाओ तो जालो पाश्कर यो भीया करके तंदे ठीक नहीं करा चतरो तेरते भीया तो मैं करना चाहा रहता अटन ने इस कान खजूरेते भीया कर लिया मेरे में के कमी थी मारा मुखिया भी गैंगिस्टर और तू भी गैंगिस्टर और दुन्नों का गैल भीया हो जाता कितना बड़ी है रहता तो पहले बताता अब तो मैंने भ्या कर लिया अब को तू बन सके है तो मेरा भहिया बन जा चतरो एक तो तन्य मेरी साथ भ्या नहीं करा और उपड़ते है मुझे भहिया बोलके मेरी बेज़ती करी इस बेज़ती का बदला मैं एक ना एक दिन चरूर लूँगा तेरे से चल बई अरे चल जा जा तू चतरो की पूछ पाड़ लिये आया भला चलो मास्टर जी चलो बेटे तेरी गैंगिस्टर माने मुझे किड़ने अप करकर जबरदस्ती मेरे थसादी करी थी पर मैं ने उस गुंडी को भजार वेर अपराद का रास्ता छोड़ने को कही थी पर उसने मेरी एक नहीं मननी पिताजी क्या आपने कदी मम्मी को दंडे के जोर पे नहीं समझाया बेटा मैं इस तरी को परताड़ित करना अधर्म समझता हूँ परन्तु एक बार मैंने मजबूर होके चत्रों के गाल पे एक थपड़ मार दिया था और उसके बाद तेरी मम्मी ने मुझे खंबेता बांध कह इतने साठ्टे बजाए इतने साठ्टे बजाए इतने साठ्टे बजाए के मुझे तीन घंटे महोस आया था ओ, इतनी खतरनाग है मेरी मम्मी? मम्मा बंबई में जेव काटने की ट्रेनिंग देने के गुफ्ती स्कूल चला वे अरूस अपरादी ने तुझे भी अपराद करना सिखा दिया होगा हाँ मम्मा जी ने मुझे जेव काटने से करदर काटने तक के सारे अपराद सिखा दिये पिता जी तब मुझे एक बात बता मुख्या बदमास ने थारा मटर कैसे करा था थारा गोली मारी थी या थारा टैटो दबा जया था बेट्टे उ घटना तो बढ़िया जीव तरीके से घटी थी एक दिन तेरी मा को मेरी गयल कुष्टी लड़ने के सनक चटी और उ मुझा लेकर खेत में पहुंच गी और उ मेरी गयल कुष्टी करल लगी कि यू ले अरे मर गया माश्टर तेरे में तो दमी ना तो आरे बादा मर काजु लागे थे हुँआ खाकरी दूद में घोट घोट के अरे भागवान मैं तो अध्या पाकू मेरे पर तो गुणा भाग के सवाल करने आमें कुष्टी लड़नी थोड़े आवे यह माश्टर तेरह तो सारा केल्सिम खतम हुए पड़ा तो अंदर से विल्गुल थोता ही हो रहा वही बात ना तुझा खुरा का लगाउंगी मैं चत्रो देवी इस मोक्ते की तलास में तो मैं आठ साल से था उस अपनी बेजती का बदला आज मैं तुझा मार के लूँगा चत्रो जैसे शेर निकुद तेरे जैसे गिदड़ की बसकी ना मार ना तेरे जैसे निकी तो मुंडी पकड़के बगल में मरोड का फैक दूँझे समझ रहा तू अच्छा तो ऐसी बात है आज मैं तुझे ना मार हुआ तेरे इस पती मास्टर कु मार के है तुझे तडपत हुआ हुआ देख रहे मास्टर एक बर फिर कैसले आजाओ घराम जादे मैं लिकाड़ूं ही थारी बदमास सी तुझे मास्टर तुझे के हो गिया वोड़ी तो पर आसमान में चली तू कैसे लोट गिया अब यह तुझे मेरे खसम बिल्कुल ही हो गया खतम तेरे तो फैपड़ों में सास इन दिख्खे इसमें तो धड़कानी नाई तो गया दिख्खे यू तो सच में मर्या दिख्खे है आ में मर चुका हूं चत्रो यह आवाज काह साई मेरी आत्मा सरे से निकल चुकी है सेवक राम अब तुझे और मुझे तेरा परिवार देख सकता है लास यहां पढ़िया और आत्मा हुआ खड़िया अब अपनी पतिने को आगरी बारा एलावी बोन दो और मेरे साथ यह में लोग तुझे के लिए प्रस्थान करो रहा है और वो अपने मम्मा के वहां गया हुआ है जब तक मेरा बच्चा जवान्मी हो जागा मैं आपके साथ नहीं जाओंगा तो बेटा मेरे तो प्राण गोड़ी की आवाज सुन तो लिखड़ गेते और दो दिन बाद तिरी माने मुखिया बदमास को भी मार दिया था यार साधा वेक बात बता यो चत्रों को पती गोड़ी की आवाज सुन तो ही मर गया और जो मैं इसके गोड़ी मार देता तो इसके तो चीथड़े चीथड़े यूड़ जाते तुके सोच रहा था यह मैं तुझा बदकास दूगे इतनी बावड़ी फुच लागरी यह तुझा चतरों मार ना तो तुझा पड़ेगा जिवन बार चत्रों मेरे एक चट्टा बैटता है मेरे बदने के बाद इसका दाल पार भाड़ कोन करेगा मेरा आदमी तेरी बत्तमी जी की वज़े सा मरा मरना तो तुझे भी पड़ेगा मुखिया तू मेरे लिए एक खत्रा है मरना तो तुझे पड़ेगा मुखिया यानि मम्मी ने थारी मोट का बदला ले लिया था मेरी मम्मी तो सच में महान है रहा मुरक कोई भी बदमास या बदमास ने महान नी होते बदमास चाहे कितना भी दबंग हो लेकिन उसकी मौद किसी बदमास की गोड़ी से या पुलिस की गोड़ी से ही हो इसलिए मैं तुझे आप रादी बढ़ने से बचा रहा हूँ मैं आपकी बास समझ गया पिता जी कूल डाउन मैं आपसे वादा कर रहा हूँ मैं गैंगेश्टा नहीं बनूँगा मैं साधी भी उस लेड़ी की से करूँगा जो आपको पसंद होगी चाबास मेरे बेट्टे हा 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 अल्या बाई यम्दूत भी परकट होगा अरे ओ भगोडी आत्मा हो तो गया तेरा ड्रामा अब तू चुप चाब मेरे साथ यम लोग चल नहीं तो ये रस्ची का फंदा तेरे गले में डाल कर तुझे यम परी तक घशीट की ले जाऊंगा बाबा सुन ले अम्दूत जब तक मेरे मन कुछ अन्तुष्टी नहीं हो जागी न मैं ऐसे बिलकुल नि जमवा तू जा मैं अपने आपा जमवा तू श्टात्मा तू ऐसे नहीं मानेगी तेरे गले मेरे रस्ची का फंदा डाल कर तुझे ले चलता हूं यम लोग परी चल तेरी एसी की तक्सिर चल कमेनी आत्मा माश्टर की बत्तमीज दुष्ट आत्मा तू मेरे साथ एक बार यम लोग चल तुझे सोले नरख की भट्की में जहुग दूआ भई यू स्वांग पहली बेर देख रहा हूं आत्मा आत्मा कू मार रही है हाँ सही पते पर आ गया हाँ भाई यूई है दोली मेरेज भी उरो रह कोई है घर पे आ रही हूँ हाँ जी बताओ क्या काम है ए बिचोलिया मेडम मुझे घडी की चोथाई में एक सोनी सुत्री बहुचा और हाँ वह अट्टी कट्टी दबंग होनी चाहिए बता तु दुआवगी ऐसी बहुचा तुम कोन हो अंकल जी तुमारा परीच्छ है मैं हूँ माड़ा बदमास सायद मारे बारे में तुझे जानकारी नहीं अच्छिया बदमास है तू थमजा मैं लिकाड़ूंगी तेरी बदमासी हैं यू लाइटर गन हाथ में लेक है और मुझे बदमासी दिखा रहा हैं दिखा दिखा हां बदमासी मैं देखूंगी तेर अब सबसे पहले मुझे पूरी बात डीटेल में बताओ उंकल जी बात ऐसी है मेडम यू था जी सारा मामला चत्रोचाची और चत्रोचाची की हवेली पूरे गवाड़ में मसूर है आप कल आजी यो और मालक इन से बात कर लियो ठीक है मैं कल हवेली आके चत्रोचाची से बात कर लूगी और फिर उनके लड़के से भी मिल लूगी बस तमें काम करियो कि मेरी फीस मुझे एडवांस में दिला दियो अरे तु फीस की चिंदा ना कर है मैं तु जेतने रपे दुआ दुआ दूआ तु गिनती गिनती ठक जगी अच्छा तो मैं चलूँ राम राम अरे ओ गंजे अरे रुकतो अरे भाई हमें सवेल्ली में इस गेट में कुनी जाना और हमें तो इस दिवार पको कूद का जाना क्यों बै हम कोई लंगूर है जो इस खुला गेट छोड़के अ इस दिवार पको कूद का जाओंगे अरे बावली पूच हम लंगूर ना है हम परांडीट बदमास है परांडीट बदमास अरे परांडीट बदमास दिवार पको कूद का जाक रहे हो यार टिल्लू तू सही कह रहा लिवार भगू कूद के चलेंगे बाई अर्य मैं तो सही कहूँ चड़ले अर्य गंजे इन्हें चूतडू बना बढ़वा लिये बाई ठीक कह रहा ट्राइब भान खाई चतरों के घर मैं चौर चोर चोर चौर चोर अर्य हुआ घरकूँ की हम चोर अंच को बंद कर ले नहीं तो तो तरी गंजी टाट कू फोड़ गया तर भूद जाखिना दूआ अरा तू अट परेकू अरा अंकल जी तुमा कहला थैमी ओरी हम्या चोरी ओरी करन ना है हम तो अपने यार वीरते मिलना है साले लुटिया चोर जूट भी हत्ती जितना बड़ा बोल रहा चल मालकिन के पास वो ही करेंगी था रहा फैंसला चलो मालकिन के पास चल तो नहीं है चलते रहे थमते अंदे कुमाड़े तिरह माड़े तन्न कोई लड़की तलास करी या ना करी मालकिन मैं गया तो था दो-चार लड़की वालों के घर पर कहीं बात बढ़ी ना मालकिन ये दोन्नों लूटिया चोर हबेली में चोर ही करने घुसे थे बताओ के करना इनका मेरी हबेली में घुसने वाले चोर की एक ही सजा है इन दोन्नों को नंगे कर और पेड़ पे न उल्टे लटका और इनके पिछवाड़े पे साटे बजा अरे चाची हम चोर ना है हम तो वीर के यार है उठ्ट और मिलना आये थे हम तो बचपन के यार है हम तो उसकी गेल गैंगे में साम मिलना आये थे बकवास बंद करा और दॉन्नों मूर्गे बंद जाओ अन्मीत तो रे कान पार के गुद्दी के पिछवा दूगे चलो मैं अपनी जाड़ों लगा लूँ तू बतावे माड़ा रिष्टे की बात कर रहा था तू अजी में गया तो था कहीं गरों में रिष्टा लेक है पर कहीं बात ही ना बनी गैंगिस्टर के बेट्टे का नाम सुनूती सबकी फूख सरक जा अच्छिया यू बात है लेकिन आप चिंता ना करो मालकिन मैंने एक भिया करवाने वाली लड़की को वीर भया का ठेका दे दिया साथी का और वो आपकी पसंद का रिष्टा करवावागी बस थोड़ी सी फीच लेवागी माडे मुझे एक माईने के अंदर अंदर इस हवेल्ली में बावव चेहिए जा कुछ भी जतन करो अरे अब बरी क्या रहे पाप पठने को होरे माडे या किसी छोरी का या किसी की बाव का अपरन करके लाणा पड़े फर मेर बेट्टे का भ्या करवाव हो जागा मालकिन जी हो जागा अरे नत्थो टिल्लू अरे तम दोन्ø मूर्गा क्यो बन रहे हो अरे मम्मी के गलती करदी नो न बेट्टा है दोन्णो लुट्टिया चोर हमारी हेल्ली में चोरी कणने की नियत सा बड़े थे मन्ने दुन्नों को पकड़ का मुर्गा बना दिया अरी मम्मी यह चोर ना है यह तो मन्ने मुलवाए थे यह मेरे बचपन के यार है मेरे से मिलना है चलो ऐसी बात है तुम आप कर देती हूं मोज लेओ बेटा जाओ चतरो चाची इस तो यकीन होगा महर पताज है हम चोर ना है हम तो टोब बदमास है चाची हम वीर की गैंग में बरती हो ना है जो तन ने हमें गैंग में बरती कर लिया ना इस पूरे को आण में वीर की तरफ को कोई आँक उठागे ने देख सकता तो अच्छी आओ अ तुम इतने धबालो तो नो बताू तम ने आज तक कितनो को मारा था किषह PL cop जर जगा पर मारे किस्से खतम ना हो बताओ बताओ और कोन से तीर मारे तम दोनों ने तो सुन ले भाई और सुमने बावली कुतिया मारी और एक दिन भरी दू फैर मैं पचीस-तीस खतवल मारे जरी मेरे किस्से के सुनो एक दिन मन्नेक इजडे की तरफको एंख मारती और इजडे ना मेरे इतनी चपल मारी इतनी चपल मारी उद दिन तै मेरे सिर्पा बाल नी आये अरे इसमे असन की कोण सी बात है मारत खतरनाक बदमास तो फूरे गवांड में भी नी एक दिन मन्नेक पहलवान का थपड मारती था फिर उस पहलवान तुझे कुछ ना कई मुझे तो कुछ निगई पर उसना मझे धर्ति में गेर के इतने गोड़े मारे इतने गोड़े मारे मझे एक मिन्नास पताल मरे आना पड़ा चलो ठीक है समझगी मैं भी तम कितने बात दूरो आज से तम दुन्नों वीर की गयाल काम करोगे राजेंदर जी थारी भैंड टिमपल के लिए मेरे धोरे एक बहुती अच्छे लड़के करिश्टा आया है लड़का बहुती दबंग और उच्छे खानदान का है तम काओ तो मैं बात आगे बढ़ा दू बस तो फेर जब थारी हरी जंडी होगी तो मैं भी बात आगे बढ़ा देती हूँ जी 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 बिल्कुल ओ तरी बहस की पूच जी जानता ना मैं कौन हूँ चल मुबाइल दे वापस चल फोन दे मेरा वापस वड़ना तरे कान पढ़के गुद्धी पच्छा लगा दूँगी अरो यारो बचालो मुझे, अरो इस चीचिडी में मरवा के छुटो के के, अरो ख़लो मुझे बचालो, ए छोड़ छोड़ी, बावरी हो रही है, छोड़ मेरे यार को, छोड़, इसे ना छोड़ू मैं, इस पुत्ते को मैं सिखाऊंगी फोन चीनना, हैं? अरे के बात के सांग हो रहा हूँ, ए मैडम, इसकी कमर पर चड़गा क्यों बैठी के कर गया इसने, इसने मेरे मोबाइल चिनना, इसे ने छोड़ दूँगी आज मैं, मैं जान से मार दूँगी इसे, अरे मैडम तुझे छोड़गा खड़ी तो हो, मैं करूँ इससे बात, अरे भूत निके, अरे बस की कमा के खाणा ना, जो तम चोरी करते फिरो, देवैस का फोन या खुराग दूँ, बाई जब लो, अब तम तिन्नो पतली गड़ी जली कर लो, ना मार मार के मुक्के, थाली दही पिल पिली जिकर दूँ, जल बाई चल, जल दी जल, ले बई मैडम, अपना मुवाइल, तुम मुझे देखके, ऐसे क्यों मुस्कुरा रहे हो? क्योंकि मन ने आज तक इतनी बहदूर और सुन्दर लड़की कभी नी देखी, मुझे पहली मुलागात में तेरे से त्यार हो गया, मुझे भी जे लागे गिधू पुत्तने, मैं बन जाउंगा छाया, जे लागे गिधू पुत्तने, मैं बन जाउंगा छाया, कदम कदम पैसाथ चलूंगा, मैं बन के तेरा साया, पादा कर लिया गोरी मन, तेरा साथ निभोने का, चाहे कयामत आजावे, कद नहीं छोड कर जाने का, ओ वादा कर लिया गोरी मन, तेरा साथ निभोने का, चाहे कयामत आजावे, खद नहीं छोड कर जाने का, तेरा मेरा साथ किसे पैस, जागा नहीं छुडाया, कदम कदम पैसाथ चलूंगा, मैं बन के तेरा साया हीर और रांजय की तरियां हम भी मिसाल बनावेंगे सच्चा प्यार करनिय कसम तो मारे नाम की खावेंगे हीर और रांजय की तरियां हम भी मिसाल बनावेंगे सच्चा प्यार करनिय कसम तो मारे नाम की खावेंगे इस दुनिया मैं गोरी मैं बस तेरे खोतर आया कदम कदम पैसात चलूँगा मैं बन के तेरा साया मन में ही ना मेरे तो तु रोम रोम में बसी होई चोविस घंते खयाल तेरा से पीत तेरे तैसी होई मन में ही ना मेरे तो तु रोम रोम में बसी होई चोविस घंते खयाल तेरा से पीत तेरे तैसी होई एक पल खातर भी गोरी कदे तने भूला ना पाया कदम कदम पैसात चलूँगा मैं बन के तेरा साया ए मिस्टर तुमने मेरी हेल्प कर दी उसके लिए थैंक्स लेकिन अब मेरा हाथ तो छोड़ो ओ सोरी मेडम मैं थोड़ा ख्यालों में खोगे था अच्छा मैं चलता हूँ अच्छा में बड़ा जीप सा लड़का था लेकिन है बड़ा मज़ेदार पर टिल्लू भाई तन्य चत्रो चाच्छी को जो गरम जोस में जुबान दे दी बहु लाँगे कहां था भाई बाई नत्थू या पड़ी लाठी मन्ने अपने पिछोंडे में तो दे ली इवी से जेलू भवी महीं बहु का जुगार तो मज़े कहीना कहीं ता करना ही पड़ेगा नहीं तो वा चाच्छी मेरा गोली बार जगी खेर मज़े सोचन दे तू और अब आई टिलू तिरे में अतना दिमाग तो है तू कहीना कहीं तह कुछ ना कुछ जुगार तो करते हैं साली सोनाली मेरे कान पर रैप्ट्रा मार के तन्य अच्छा नहीं करा साली आती रात को तेरे काड़ा साप डंग मारेगा तू तडब तडब के मरेगी मैं अपनी घरवाली सोनाली को कोश रहा उसके रात को बारे बचे काड़ा नाग एवे बेवडे तेरी घरवाली नहीं से कसा जुलूम कर दिया जो तुसे सराब दिया लग रहा देख यार तु है मेरा सच्चा यार अर तुझे एक बात बता रहा हूं किसी के आगगे भी जिकर मत कर दिया ना तुझे भी सराब दे दुआ अर्यो खसम तु है दारूबाज और मैं हूँ बदमास तेरे मेरा के एक यार यार ना ये खमा खाके रिष्टे ना जोड़े नू बता तेरी घरवाली ने तेरी गैल क्यो ठम कर दिया मेरी घरवाली ये दबंग लुगाई वा आज तक मेरे कब बुमेनी आई उसने मेरी दारू भी पीली और मेरे रैप्टे मार के मैं गरता बार काड़ दिया आज इसलिए मन ने सराप दे दिया प्रेटिल्लू इसकी दबंग लुगाई और भाई तेरी दशुली बगवान ना भाई तू सही से मज़रा न तू यू है अपनी घरवाली ते परिशान क्यों ना इसकी घरवाली कू वीर की घरवाली बना दिया जाए सही जुगाड रेगा कर ले बात इस ते अर्यो सराभी भाई तेर तो बहुत घणी खतरनाक है लुगाई वह तो भाई तेरा मडर भी कर सकें तेरा टेट में भी दबा सकें जाए दूद में गेर के जैर भी प्या सकें और तू इतनी गुंडी बदमास लुगाई ते अपना पिच्छा को नी चुडवा लेता भाई तो एक काम कर अपनी शलुगाई को बज़ा दें चल तो ठीक है तम लेलो पर मेरी लुगाई का करोगे के अम उसका ब्या करवा ओंगे प्या तो होया पड़ा मेरी गया लुसका अरो बावली तरेड तो जैसा बात ता के ले ना हम तो तेरी बोगा चार गे रहेंगे उसे अमाफ सोब गा अपना पण चुटा मेरी बात सुनके मैं तांडव कर रहा अरे न तू इसके के मिरी किस उटगी भाई मजह नहीं पता अज क्या हो गया अरे अरे आमके दिजो चाहे मेरी घरवाली लुची चला फंगी है तो मेरी घरवाली तॉम उसका अचार के रोगे तो जूपरे ङौ़ा तो एंघ क्याती ़ारा थोतु नहीं कर दोस्काइट कर दोखे जार नहीं अचोंड़ेट क्य को आज़े कर दो में थी नहीं गनचन ओनेएफ सकती आज़ दी न। कि साल वाजव तुम्हें जानता मारुआं चल पॉन मिला अपने घरवाली को हेलो सुनीता तु एक गंटे के अंदर 25 रुपे ले गया जा उसे खेत पर जिसे हम होस्पिटल के लिए खरीदना चाहते हैं अरे सवाल जबाब बाद में करियो जितना कहा है उतना कर 25 रुपे लेकर फटा फटा फट गेत हम पहुच्जा वरना नुक्सान हो जाकर बहुत मोटा चाची जी आपके कहने के मताबिक मैंने अपने वाइप को फोन कर दिया है वो 25 रुपे लेकर उसी खेते पहुच जाएगी जासे अपने मेरी किटने भी कराई थे तू मेरी गयाल कोई चलाकी करने की कोशिज मत करिये नहीं तो अपने बहस्तों के तवेले में तुझे गोपठ ठाने पे लगा दूगी हाँ मेरी ममी जो कह है न उसे हर आल में पूरा करे आजी दो दिन से मैं आपकी हवेली में बंदी बना पड़ा हूँ इन राक्सस जैसे वादमासों के लाद खुशे खा रहा हूँ और अपने आसो पी रहा हूँ इतनी सेवक करवाने के बाद भी मैं कोई चलाकी कर सकता कलवा जुगार इसे डाक्टर को लेकर जा और इसकी लुगाई से फिरोति के पैसे लेखा आओ चल रहे भाई मार कुझ रहे और रहे भाई मार कुझ रहे और तेरी ऐसी की तैसी डाक्टर की मम्मी एक बात बताओ मारे दोरे इतनी प्रोपटी हैं 20-30 क्रोड रुपे बैंको में भी हैं जीवन के सारे सुख है हमारे दोरे अब हमें बदमासी का जीवन छोड़ गया राजनिती में कदम रख लेना चाहिए अरे मेरे लाल तन्न वुकावत ने सुनी जिसका काम उसी करें तो जूत्ता बाद जै भाई इसके समझ में नियाने की कुछ भी भाई मारी बास सुन मैं हूँ बदमासों के खांदान की मेर पर तो सिरफ बदमासी करनी आवें ना राजनिती चोधी मन्न कदी करी अरना मैं करूँ मारी इस खांदान की परंपरा को लेके चलाग गतुजर तेरी बाउखो याल तु फालतु की बात छोड़ दे और बदमासी में नाम कबाने की सोच चाची राम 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 मालकिन यह यह वो लड़की जो रिष्टे नाते करवाव है अच्छे अच्छे बैट बैटी बैट चाची मेरा नाम डोली है मैं मैरीज ब्यूरो चलाती हूं रिष्टे नाते कराती हूं और डाल रोटी कमाती हूं मुझे सब पता माड़ ने मुझे सारी बात बता दी तू एक काम कर मेरे बैट बीर के लिए कोई दबंग सी तकड़ी सी बहु ला के दे मुझे चाची आपकी पसंद की एक लड़की मेरी नजरों में है आप एक काम करो अपने लड़के को बुलाओ मैं उसे अपनी गैल ले जाओंगी और लड़की दिखा दूँगी और जो उसे पसंद आगी तो मैं चट मंगनी पट विया करा दूँगी अरे मैडम जी ये जो आपके सामने इरो बैठा है न ये ही तो है मौलकीन का लड़का वीर अरे मैडम इतनी एरानी से देखने के जुरूरत ना है मैं यूँ वीर अगर विश्वास न हो तो अपना धार काड़ दिखाऊं अरे नहीं नहीं ओ ऐसा कुछ नहीं है बस दरसल मैं तुम्हें यहां देखके समझ नहीं पाई कि तुम्हीं चाची के बिटे हो अब तु पता चल गया मैं कौन हूँ हाँ बिल्कुल तो अब चले लड़की देखने हाँ हाँ बिल्कुल इसी काम के लिए तु आई हूँ मैं यहां आ तो चल चलो बीर बाबू जो लड़की तुम्हारे लिए देखी है न वो तुम्हारे लिए एक दम परफेक्ट है दगडी है दबंग है और गालियां तो ऐसी देवे जैसे परसांग बाटरी हो फटाफट एक सेकिंड में 15-20 गाली देदेवे वो भी गंदी गंदी और मेरी मानो तो तुम लड़की देखते शादी के लिए तुरंट ना कर दियो और मेरी रिस्ता कराने की पीस मुझे आज ही दे दियो जब तुम मुझे पहली बार मिला था जब तो बड़ा तोते की दर टर टर कर रहा था अर अब इतनी देर से कुछ भी न बोल रहा अरे मेरी बात का हाँ या ना कुछ तो जवाब दे गुंगे का गुड़ खा लिया के तुम इतनी मिठी बोली में बात कर रही है मन कर रहा तेरी बात सुनता ही रहूं कुछ बोलने का मन ही न कर रहा ठीके ठीके कुछ मत बोल पर जैसे मैंने का है वैसे ही करना दी दी मेरी बो बहुत बिमार है दी दी मुझे कुछ पैसे दे तो दी दी औरे ओ, जितना हट्टा गट्टा हो के भीक मांग रहा कोई मैंनत मजदूरी करके ना कमा सकता करूं जी, मजदूरी करूं जी बट्टे पे ईट पात्हूं जी पर जितना कमाँ सारा भोगे इलाज में लग जा जी मैं तो जी 10 लाक के कर्जे में आगा जी ओ माई गॉड ये तो वाके ही मदद का हगदार है तू एक मिनट के लिए टांग निच्चे कर सके हैं ले बई जा के अपनी बउ का इलाज करा लियो तू के बजर बट्टू की तर टुकर टुकर देख रहा है चल तू भी मदद कर इस बिचारे की अलिकार अपना परस अर देई से पैसे अरे यू कोई बिचारा बिचारा ना है यू एक नंबर का नसे डिये थोड़ी देरे में देखिए, यू तुझे ठेक्के में मिलागा बस बस ज्यादा कानून मत बतावे, अधेई से चुपचाप पैसे ला बई हद कर दी बई कंचुस्ती की, इतनी करोडों की प्रोपर्टी का माली को के बस 500 रुपे देगा दिखा हो रहेगो जा बई, जा के अपनी बउ का इलाज करा लिए किसी अच्छे से डॉक्टर से और सुन, चिंदा मत करी हो, वो जल्दी ठीक हो जाओगी दीदी, आप दुन्नों की जोड़ी भगवान सदा सलामत रखे तुम्हें गुस्सा तो नहीं आया, मैं तुम्हारी जादे पैसे लेके इस आदमी को दे दिये मरने के बाद सब कुछ यही दरा कदर रह जावे, एक सुई भी गैल न जाती इसलिए गरीबों की मदद करके पुनकरम कमाते रहने चाहिए यही जावें गैल में, आगी बात समझ में? बिल्कुल आगी, अब चले लड़की देखने ओहो, बड़ी जल्दी हो रही है राजबाबू को लड़की से मिलने की मन में लड़ू भूट रहे होंगे, घणी जल्दी मत ना करे, जल्दी का काम शैतान का होवे चल बैट, हाँ चल हाँ हाँ, इन पैसे ते तो मैं चे मैंने तक दा रुभी हुआ हाँ चुप हो जाओ बेइमान, डिमपल थारे जैसे हारने वाली ना है, चल चुप कर, गिटी चल तू हाँ अरी थो, मेरी कटो, मैं तो छका गिया है, तो आक्यान दे, लिदे खोल के देख, चैना ये दो है, और ये दिदे ठोड़ दूगी तेरे, ज़व भैमन ना खरेगा, अराम ते खेले, जबाओ अच्छा तो तुम सारे मिलके मेरे साथ भाहिमान न करना चारे मैं चोरी ज़रूर हूँ पर चोरों से कमना मार मार के न भूत बना दूगी ठरा हराम के बिज्जो रुख जाओ दंड़क आए मेरा ऐसे ऐसे आजा, कम छुटन राजिंदर जी, राम राम डोली, आजा बेट और सुना, आज किस चेलियो गयलियो फिर है अरे राजिंदर जी, कल थारे से मेरी फोन पे बात हुई थी न कि थारी भेंट टिमपल के लिए एक बहुत बड़ी अरिष्टा है मेरे धोर है तो ये उसी सिलसिले में आये है के नाम है भाई तेरा? मेरा नाम वीर है जी तन्य के वीरता का काम करया कोई अजी इन ही को तो अपनी शादी करानी है बहुत उच्चा खांदान है इनका करोडों की तो जायदाद है इनकी और जो इन्हें थारी डोली पसंद आगी न तो उसकी तो किसमत ही खुल जाओगी क्या खोड़ेगा मेरी? पता चल गया? हाँ राजेंदर जी लड़की को तो लड़का पसंद आना बहुत जरूरी हो है तब ही तो रिष्टा कराने में मज़ेदारी हो है तो में काम करो अपनी भेंट डिम्पल को जल्दी से बुलालो और सुनो, नास्टे-पानी का ब इंतयाम कर लियो हाँ जी बिल्कुल, नास्टे-पानी क इंतयाम के लंच भी होगा, डिनर भी होगा एक बें डिंपल को पसंद तो आ जाई हूँ बुला रहा हूँ डिंपल को डिंपले यह जल्दी भाग का ते रिष्टे के लिए एक लड़का आया है को है को है को है को है थो आ है तुप जा शांदी से बैठ जा देखो जी ऐसा है माबाप तो मेरे बच्चपन में टपक गेते उसके बाद मैं इसका बाप हूं मैं इसका भाई हूं यू थोड़ी चुलबूली सी है थोड़ी सी जबान जोर भी है यू है के वो लड़का हाँ और कोणे इसके लावायां एरे हिरो तुआया मज़े देखकन अग्यत है पिच्छेत है उपरत है निच्छेत है अच्छी तरह देख लिए दिम्पल तुझे पसंद है यू लड़का हाँ यू लड़का तो मुझे बहुत पसंद है ब्या तो इम्में इस ते ही करूँगी पर इसे नू बता दिये मैं भी आके बाद ज़ाड़ू पच्छा चुलाचो का कुछ नहीं करूँ तो फेर के करेगी दाधा गिरी करूँगी और सास्सू के साथ जबान जोरी करूँगी और इसकी जेम मैं पीसे चोरी करूँगी वा जी वा लड़की तो बड़ी दबंग है इसका तो मर्दाना ढग है तो वीर जी आपको टिम्पल पसंद आई बताओ जी बताओ मारी बेंड पसंद आई तम है हां मत कर दिये बेट्टा यू लड़की ना है यू है लड़ाकू विमान इसते विया करके तू रहेगा सावा जनम परेशान तेरी जिंदगी नरख हो जगी बात तो थारी ठीक है पिता जी पर मा को तो ऐसी बहुँ चाहिए बेट्टे वीर हां मत कर दिये अगर तू अपनी मा की इच्छा से साधी करेगा तो मेरी आत्मा सदा न्योई भटकती रहेगी और प्रेत बने के मैं तो न्योई घुम्मूआ हां मत कर दिये ठीक है पिता जी थारी इच्छा राजिन्दर जी मुझे तुम्हारी बेट पसंद लिए मैं इससाधी नहीं कर सकता ओ हिरो तुम्हे पसंद आगा ब्यातो इब जब मेरा तेरी गया ली होगा भया पंडित को फोन करू मैं इभी के इभी फेरे लिए लूंगी इस्ते ऐसे तुम्हेरी बेज बाई वीर बाबू बात ऐसी है मेरी बहने बहुत जिद्धी अब तो इसे मिलेटरी भी नहीं रोख सकती बेट्टे वीर हिम्मत करके एड़े रहिए जैसे अंग्रेज्जों के सामने कांधी जी एड़े थे और जीवन में चेक वार अमर जीए पर इस गुंडी को मारे घर की पहुमत बनाईए ठीक है अब मैं जा रहा हूँ शिमार दिये मोर्चे को बाई वीर बाबू हमें एक बात बता तुझे कुछ भूत परेद दिखाई देंके जो तु हवाओं में बात करने लगए नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है तो फिर मेरी बात का जवाब दे अपने बारे में बता कौन सा गाम है थारा क्या तुम्हारा खांदान है क्या तुम बाई चत्रो चाच्छी तो नाम में गैंगस्टर है और वा मेरी साथ सुबन जगी मज़ा ही ना आजगा इपजा मेरे पे सबर नहीं हो रहा जल्दी ते पंडित बुला के इस्ते मेरा ब्या करवाओ डिमपल तु चत्रो गैंगिस्टर की बहु नहीं बन सकती यो मेरा अंत नहीं है इसलियो तेरी साथी में वहाँ नहीं कर सकता डोली तु एक काम कर इनकी लियो कोई दूसरा इस्ता ढूंड मारी इनकी ताल नखा गया वीर बाबू यू रिस्ता तो खटाई में पड़ गया चलो यहां से मैं तुमारे लियो इस बार बढ़ी हसा रिस्ता क्या चलो मैं धरत बात ना करू इफजा बेबे ऐसे गुंडे खांदान में जाने से तो घर में जिंदकी बार कुवारी बैठी रेकि उठीक रहेगा सिंगावली गाओं में एक लड़का है मिन्टु सर्मा उभी जादा जबान जोर है तू भी तेरी वाँ ताल खा सके उनक वीर बाबू तुम्हारी मम्मी गेंग्स्टर है ये बात तो मुझे पता ही नी थी अब तो तुम्हें पता चल गया ना अब बताओ क्या करना है कोई और लड़की है नहीं लेकिन दो चार दिन में कोई न कोई जरूर तलाश कर लूँगी आकिर मुझे भी तो फीस लेनी है वीर बहुत अच्छा हुआ जोई रिस्ता केंसिल हो गया मैं बहुत खुस हूँ बेटा पिता जी तुम्हारी बात कैसे न मानता मैं आखिर मैं तुम्हारा बेटा हूँ तुम्हारी बात न माननूगा तो और किसकी माननूगा ओ है ओ हेलो तुम्हारे दिमाग का नट बोल तो डीला नहीं है, ना जाने तुम अचानक पागलों की तरह किस-किस से बाते करने लग जाते हो, ओ मैडम, मैं पागल नहूं, मैं अपड़े पिता जी की आत्मा से बात कर रहा हूं, पिता जी की आत्मा से बात, सच, सच सच बताओ, तुम सुलफे वाली सिगरेट पीते हो न नशे करते हो न तुम अभी थीकी तो कह रहे हैं आप इने कुछ दिनों की मोहलत दे दो पुत्र मैंने एक पल भी नहीं दे पाऊंगा अभी के अभी अपने साथ ले कर जाऊंगा भाग सेवाकराम अरे भाई ये क्या मामला है कभी तुम आत्मा से बात करते हो कभी तुम यम्दूद से बात करते हो तेरी समझ मैं नाने का यू मामला चल तू हे परभो आज कल अर्थनारी का काम धन्दा बड़ा मंदा चल रहा सहर के लोग इतने भड़वे हो गए है कि बढ़ाई की जगए गालिया देने लगे हैं कमीने हाई भगवान मुझा आज धेर सारी बढ़ाई दिलवा देना कि इतनी गर्मी हो रही है भाई न तू चत्रो चतितर जो वादा करा वह हमें नहीं भाना पड़गा और वीर भाई का ब्या करवाना पड़गा नहीं तो मारी इज्जत कोपर में मिल जेगी ब्या तो करवादे भाई पर मिलतो जावे कोई लुगाई अरे यह तो समस्षा है भाई मिल तो इन रा कोई कच्छा माल अरे भाई देख वीर भाई के लिए भाव मिलगी कि डाड़ साप की डाड़ने रती जावें एक काम कर इसे किटनैप कर ले जल ए अरे इसा कंदेवा दरखा ले चल या पहले तुई मनाओगा इसकी क्यार सुवाग रहत अरे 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 तुका मर्या तावल आजा और शिक्राइए चल जिल दी अरे माड़े कोन ताव मारी सुसरी का जिसने मारे घरो रिष्टा जोडने की मने करी उसे पता नहीं है चत्रोचाची के बबाल है बात तो उसके ठीक है एक जद्दार आदमी किसी बदनाम परिवार से अपना रिष्टा क्यों जोड़ेगा रह मैं बदनाम ना हूँ मैं मसूर हूँ पूरे छेतर में जलवा है मेरा जलवा माड़े दो चाराद मिले के जा उसकी बेट्टी को किडनाप करके ला फेर तो एक काम करूँ जी एक टरोली भी ले जाऊँ जैजी का समान भी गहली बरला हुआ अरे ओ माड़े चाच्चा बंद करते यूट्राम बाजी किजी की बेहन बेट्टी को किडनेप करके बहु बनाना यू कोई अच्छी बात है मुझे न चाते दो नमर की बहु ऐसे बिहा करने में पुराई किये है बेटा मन ने भी तेरे पिताजी का परण करवा के बिहा करा था तेरे पिताजी की गयाल हाँ पता है मुझे जबरजस्ती पिताजी को तमना अपना पती तो बना लिया था पर पती का प्यार तो न मिला तमें मम्मी पती पतनी का रिष्टा प्यार का रिष्टा हो है जबर्जस्ती का नहोत्ता चत्रा चाच्ची हमने अपनी चुनोती पूरी कर दिखाई हम किड्नैप करके लिए एक खुबसूरत लुगाई योर कुवारी है या इसका हुसन है बेमिशाल और चाच्ची इसकी नागण जैसी है चाल वीर भाईया पटाबट नाले और नवे लत्ते पहर ले और भाई सेंट पैंट गेर के और मोर मुख उट लगागे जल्दी दुना बर जा इसकी ग्याल तेरे फेरे ओने भी अरे यू कोन है और कहां से ठाग लाए तम इसे अरा भाई हमना पता या कोन है हम पेश का किटनेप करके लिया है साब बाज तुम दोन्नों ने साबित कर दिया के तम दोन्नों में बदमास्ची के किटाणू है अरा आप इसे ठाओ रखेगा निच्छे तार ले ले बाई यहां आ तो सड़क पर चली जा रहती यहां कैसे आ गई ओन भड़वाले काया मुझे जलती बताओ मैंने भी अपना सलवार खोल कर इंडिया गेशना दिखाये था मेरा भी नाम कमीना कपूर नहीं पिसका के में अचाय डाल लूगे हाए हाए, तुम्हारी अम्मा के हाथ में देदु क्रीम रोल मुझे ना जुक वली को क्यों उठा कर लाये हुँ तुम हां क्या तुम मुझे शाधी करोगे है है कलतियों की भाई वारत है हम तो तुझा लूगाई समझे लिया ही ठाक है इफ तुझा है आता है अभडवे ऐसे कैसे चली जाओंगी बधाई लेकर जाओंगी अल्ला पांस एक्टाउन रुपे निकाल बार दोर ना ठन्नी भी इफ तुझा है आता है लागन जे तो निक है मेरे हीरो मुझे साधी कर लेना मून पर ले जाके हनी मून मनाऊंगी अरी मम्मी यू क्या आपत गेर दी मेरे गले में मिनाट से पहला फूट ले आश्या नहीं तो अच्छाप लेपे ले ले नहीं तो यार यू जो डोली लड़की है ना है बड़ी खुमसूरत जिसके घर में भी ब्याके जाओगी ना उसकी जिन्दगी सुरक बन जाओगी चल ठीक है बाई रेस्ट करें अरे यार वीर जी को फोन करती हूँ उनके रिष्टे के लिए कर लड़की देखने जाना है ना हलो हां जी वीर जी मैं डोली बोल रही हूँ वो कल लड़की देखने जाना है ना आपके रिष्टे के लिए तुम कल 11 बजे मेरी हविली पा आ जाना अपनी स्कूटी हाँ खड़ी कर देना और मेरी बुलट पर चलना ओके चलो ठीक है कल तुमारी बुलट पर ही चलके देखते हैं मैं कल ठीक 11 बजे पहुच जाओंगी आप तैयार है ना ठीक है ओके बाई हां रेडियो तुम हां मैं बेलकुल रेडियो बताओ कहां चलना है हमें सिंगा आवली चलना है चलो तुम बाईक स्टार्ट करो मैं रास्ता बताते हो चलूंगी ठीक है रा बेटा वीर आज फिर लड़की देखना जा रहा हा पिता जी बेटा तेरी मा की छवी अपरादिक है इसलिए कोई अपरादिक प्रवर्तिक आदमी ही इस हवेली से रिस्ता जोड़ेगा कोई सरीप और रिजद्दार आदमी अपनी बेट्टी का हाथ तेरे हाथ में नही देगा अधा जैका जैका आज शीर बात तो ठीक हेरें पिता अगरें चलो ना चल क्यों नहीं रहे वैसी एमें देरी हो रही है एक चल रहे है रुख जाकी मिनिट रहे बेटा क्यों तु लड़की की तलास में दर दर भठकता फिर रहा तू इसे ही इस अवेली की वहूं क् यू लड़की सुन्दर भी है, सुसिल भी, सरेब भी और खांदन नी भी है इस्ते अच्छी लड़की तुझा कहीं नहीं मिलागी मेरी बात मान, तू इसी लड़की को साधी के लिए बना ले अरे क्या होगे वीर बाबू, अगर बुलेट स्टार्ट में होरी तो मेरी स्कूटी से चले नहीं, बुलेट पर चलेंगे, रिष्टे की बात करना जा रहे हैं, कोई मजाग थोड़ी है तो फिर करो स्टार्ट मेरी दूष्ट पत्नी चत्रो, तेरी बदमास्ची का समयव जाने वाला है क्योंकि तेरी आदत सुधारने वाली और इस घर पर राज करने वाली मेरे बेट्टे की बहु बहुत जल्दी आने वाली वीर बापु धीरे चलाओ, मुझे डर लग रहा है जाहे सुर्मा आख्या का तु गोरी मने बना लिये और बन के नो लग खाच जाहे चाती के तु लाली खेल भई, उतर निच्चे अरे? हमें तो सिंगावली गाओं में जाना था फिर तु मुझे यहां जंगल में क्यों लियाया? सुन, तेरे मन में कुछ गलती रादा तो ना है बता रही हूँ मैं मेरे साथ कुछ ऐसी वैसी हरकत ना कर दिये ना तो अभी 112 नंबर फोन करके पुलिस गुला लूँगी अरे शान्त हो जा मेडम, शान्त हो जा मैं गैंगिस्टर का लड़का जरूर हूँ पर गैंगिस्टर ना हूँ, ना कोई बदमास हूँ मैं तो एक सरीफ सा लड़का हूँ पर मैं तेरी गल गलत थरकत क्यों करूँआ एक प्यारी सी भूरी सी लड़की है जो मेरे मन को भागी है मनने फैसला कर लिया मैं उससे शादी करूँगा मैं उस लड़की से मिलवाने के लिए तुझे यहां लाया हूँ कहा है वो लड़की मिलाओ मुझे अच्छा आमेरिगेल एक बेर इस हुद्धी में ज्खाक के देख फिर मिलवाँगा मैं तुझे उस लड़की से तुझे इस हुद्धी में उस लड़की की परच्छाई दिखाई दे रही होगी यू यू तम के कह रहे हो वीर बाबू मैं जो बोल रहा हूं सच बोल रहा हूं डोली मुझे तिरे से प्यार हो गया है क्या तु मेरे से साधी करके मेरी दुलहन बनना पसंद करेगी जिस दिन तू मुझे पहली बार मिला था तू भी मेरे मन को भागया था पर फिर दूसरी मुलाकात में तेरी मम्मी ने तेरी शादी की जिम्मेदारी मुझे सोब दी और मेरे दिल की हसरत मेरे दिल में ही दबी रहगी पर मेरे मन में भी तेरे प्रती प्यार हमेशा उम्ड़े था तो इसका मतलब यू हुया तू भी मेरे ससाधी करने के लिए राज्जी है हाँ, मैं राज्जी हूँ पर एक बात तो बता तेरी मम्मी को तो गुंडी और दबंग टाइप की बहु चाहिए और मैं वैसी बिल्कुल ना हूँ फिर तेरी मम्मी मुझे बहु की तरह कैसे सुईकार कर लेंगी मेरी मम्मी को गुंडी टाइप की बहु क्यों चाहिए इसके बिच्छे उनके एक गलत सोच है मैं तुझे डिटेल में बताता हूँ मेरे पिताजी की भटकती हूँ आत्मा यू चाहँ है कि मेरी मम्मी गुंडागर्दी का जीवन छोड़क है सराफत की जिनकी जीव है और इस काम को तू कर सके मुझे तेरे पर विश्वास है मैं समझगी मुझे के करना है अरे जो जब करना हूँ करती रही है फिलाल तो एक काम कर मुझे गड़े लगा ले मेरी आत्मा थंडी सी हो जावोगी प्रेम धुंगाएगे जब तू कहवे तेरी खातर जब तू कहवे तेरी खातर पिक जाओ मैं पाजार मैं छोरी तेरे प्यार मैं देख के छोरे सूरत तेरी दिल अपना गई हार मैं छोरे तेरे प्यार मैं चांद सा चेरा कूमल तेरा मेरे दिल पैवार करें तीर चलाग नजरों के तू मेरे जिगर के पार करें हां चांद सा चेरा कूमल तेरा मेरे दिल पैवार करें तीर चलाग नजरों के तू मेरे जिगर के पार करें ख्यालो मैं तू रहे मेरे मन लगता ना परिवार मैं छोरी तेरे प्यार मैं छोड़ी तेरे प्यार मैं छेलेगा बुरु छोड़े तने मेरी नीदे उड़ादी होगी दिवानी मैं तेरी इन मिठी मिठी बाता की छेलेगा बुरु छोड़े तने मेरी नीदे उड़ादी राता की होगी दिवानी मैं तेरी इन मिठी मिठी बाता की तेरे सिवा मने कोई भी अच्छा लगता ना संसार में छोड़े तेरे प्यार में छोड़े तेरे प्यार में तेरा मेरे लिए मेरा तेरे लिए हम दोनों का जन्म हुआ एक दूझे के लिए तेरे सिकल तो जमूरों जैसी है हारे काम भी जमूरों जैसे तम बदमासी के एकर होगे अरी कशी बात करी चाची, बदमाशी गुट्टी पीपी का तो हम जवान हुए, बदमाशी ये किटानू मारे बितर भरे पड़े अच्छा, गोली चलानी भी आवे थारे पै कशी बात करें बाई गोली की, पतना हम केक्के चला दे सुन मेरी बात, फट्यों ये नोट हम चला दे, तो ये लेका मोटा हम चला दे, और तो और मोबाईल में फेस्बूक हम चला दे, और केक्के चलवावे तुम्हारे पै मन हुआ मगन, हैसी लागी नगन, एक दूझे में खो जाएंगे, मन हुआ मगन ममी अरा तणने जैमाला क्यासे गे रखे गड़े मैं? मने व्याभ लिया पर मेरी बहुग काँ है वा बेटवा तनने तनने देली पर देहला मार दिया, जूण सी चोरी गू मन्ने तेरे व्याभ करने के काम पर लगाई त aging उसी की गयल भिया कर लिया, पर चल कोई बात ना, यू बहु भी बुरी ना, लोली, खड़ी कैसे है, चल के मा के पैर चु आशिरवाद ले, ए बहु तुझा शुड़ाई नाई भी इरने केक आई, चला मेरे पैर चु आशिरवाद देऊंगी तुझा, मैं अपनी सासुमा के पैर जरूर चुँँगी, और उनका आशिरवाद भी जरूर लूँगी, और जीवन भर उनकी सेवा भी करूँगी, पर यू तो बताओ, मेरी सासुमा है कहाँ? हैं? यू कैसी बावली बात कर रहे है बहु? इसका तो कुछ रहागी समझे बना रहा? मेरी सासुमा? नाई, ये मेरी सासुमा नी है, ये तो चत्रो गैंगिस्टर है, और भला मैं एक अप्रादिक आशिरवाद क्यों लूँगी, बहु आने वाले टेम पे तुझे भी मेरी तरह गैंगिस्टर बनना, इसलिए पल्ने में आज जे गांट बान ले, तू कपड़े दोने ये रोटी बनाने नी आई इस हवेली में, तू मेरे पोत्ते पैदा करना ही है, जो आगगे चल का मेरी गद्धी समालने, और पूरी यूपी में उनका नाम ओव है और मेरे नाम का डंकबज है, अगर आपकी सोच अपने पोत्तों के बारे में इतनी पूरी है, तो आपके बारे में सब कुछ जान चुकी, और मुझे यूँ भी पता है, कि एक गैंगेस्टर का अंत या तो दुश्मन की गोडी से हो है, या पुलीस की गोडी से हो है, और मैं आपका ऐसा भयानक अंत बिल्कुल नहीं देखना चाहती मैं आपसे हाथ जोड के विंती कर रही हूँ, कि आप अपना यो अपरादिक जीवन छोड़के, अपनी बाकी की बची कुछी जिन्दकी सराफत से गुजार लो, इसी में हम सब की भलाई है अगर मैं तेरी बात ना माननूं तो, वो आपकी मर्जी, पर फिर मैं इस हवेली में थोड़ी न रहूंगी मैं तो अपने पती को गैल लेके कहीं दूर चली जाओंगी, ठारी पहुँच से बहुत दूर, जहां तम हमें पकड़ भी न पाओ अरे, अरे तू भी सह में ते इसकी बात तो से डोली ठीक ही तो कहरी मम्मी, हम बदमासी करके लोगों में डरो बही तो पैदा कर सकें तू भी पैसे कमा सकें, पर इज्जत नहीं कमा सकते, मुझे भी गैंगिस्टर नहीं बनना, मैं सब्ब्य समाज का सब्ब्य नागरिक बनना चाहता हूँ अच्छिया, तू भी इसकी पढ़ाईवाई पट्टी बोल रहा मैं इसकी पढ़ाईवी पट्टी नहीं बोल रहा मम्मी, मैं तो आपको सही रास्ते बे लाने की कोशिश कर रहा हूँ सिरी मती चतरो देवी, अगर तेरे माबाप ने तुझे दबंगने बना के, शिक्षित बनाये होता, तो तू आज इस तरी मरियादा छोड़ के गैंगिश्टर नहोती और आज तू विद्वा भी न होती, तू अपने एक लोत्ते बेट्टे और उसके आने वाड़े नसलों को अपराद की दलदल में धकेलना चारी है, यू तो तू सरा सर गलत कर रही है अब भी वक्त है, अपने बेट्टे के आने वाड़े भविश को बचा ले हे पापी इस्तरी, बाप और अन्याय का मार्ग सीधा नरक की ओर जाता है, यदि नरक में ना खतम होने वाली यात्नाव से बचना चाती है, तो सुदर जा, पीशवर से अपने पापों की छमा मांग ले, और बाकी का बचावा जीवन भलाई के कारियों में लगा कर अपना जीवन सफल बना ले, अरी चाची, वीर भाई और भापी बिल्कुर सही कहरे, यह बजमा सुदरी जिन्दगी सच मही बेकार है, अजी जबी तो इतनी बड़ी जमीन जजाद हो, तो वे भी इस हवेल्ली से किसीने लिस्ता नहीं जोड़ा, अब तम ने चुक्पी क्यों साद ली, मुझे कुछ तो जवाब दो, तभी तो मैं फैसला करूंगी, कि मुझे मेरी सासुमा, चत्रो देवी की गैल रहना है, यह गैंग्स्टर चत्रो को छोड़ के जाना है, बताओ वै तम सब क्या चाओ, स्रापरा पजील ये गती, जाओ, हमना आज से बदमासी छोड़ देगा, आज से सारे गुंडागर्दी के काम बंद, आज से हम अपनी सरापत की जिन्दगी जीवेंगे, और अपने पापो का पराश्चित करेंगे, आज मिली मेरी आत्मा को शांती, भाई अब तो हो गया तेरे सारा काम, अब तो मिरी गयाल चलिये हम लोग को, अब चल्ड़। अब चल्ड़।